दोस्तों, मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर सकूँ और ये हेल्प मेरी जो है वो कामयाब भी है, क्योंकि आप लोगों का जो प्यार मेरे वीडियोज़ के कमेंट बॉक्स में लाइक में दिखता है, वो आप लोग प्यार हमेशा बनाए रखिए, जिससे कि मैं आप लोगों के लिए हमेशा ही इसी तरह के नॉलेजफुल और हेल्पफुल वीडियोज़ हमेशा लेकर के आता रहूँ। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था ई श्रम कार्ड पर, मैंने आप लोगों को एक action फाइल बना करके दी थी कि एक ए फोर साइज़ के पेपर पर आप पाँच एक्शन सॉरी पाँच ई श्रम कार्ड को किस तरीके से एक साथ में आप सेट कर सकते हैं, जो कि एक smart card की तरह, जैसे कि एक एटीएम कार्ड होता है, बिल्कुल उसकी तरह आप उस साइज में किस तरीके से बना सकते हैं। तो वो मैंने एक action फाइल आप लोगों को बना करके दी थी। उस वीडियो पे काफ़ी ज़्यादा मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि आप एक जो कोरोना का टीका लगता है तो वहाँ पर जो वैक्सीनेशन कार्ड निकलता है ऑनलाइन, उस कार्ड को हम किस तरीके से एक smart card की तरह प्रिंट कर सकते हैं, किस तरीके से उसको सेट कर सकते हैं। तो इसके बारे में आप एक action फाइल हमें बना करके दे दीजिएगा। तो मैं पहले तो खैर काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहे थे, तो मैंने शुरुआत में सोचा कि बना करके दे दूंगा दे दूंगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया और आज फाइनली मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और यहाँ पर मैं दो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, एक वीडियो ये है और दूसरे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस video me aaj main आप लोगों को action फाइल को बनाने का तरीका सिखाऊंगा और जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उस वीडियो में मैंने आप लोगों को उसे डाउनलोड करने का और अपने फोटोशॉप में ऐड करने का तरीका बताया है। तो यदि आप डायरेक्ट सीखना चाहते हैं कि किस तरीके से आप एक smart card की तरह बिल्कुल स्मार्ट साइज में आप एक कोरोना का वैक्सीन का जो टीकाकरण का जो कार्ड है उसको बनाना चाहते हैं, तो यदि आप सीखना चाहें तो इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। लेकिन यदि आप यदि आप देखना नहीं चाहते हैं और आप जल्दी में हैं, आप सिर्फ डाउनलोड ही करना चाहते हैं, तो वो आपकी मर्जी, आप चाहें तो डाउनलोड करना चाहें तो सीधा आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, वहाँ पर मैंने दूसरे वीडियो का लिंक दिया है, उस वीडियो को जब आप ओपन करेंगे वहाँ पर मैंने डाउनलोड करने का तरीका और उसे अपने फ़ोटोशॉप में ऐड करने का दोनों तरीके मैंने वहाँ पर फाइनली आप लोगों को बताए हैं। तो इस video में हम ज़्यादा देरी न करते हुए सीधा आपको लेकर चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और अपने फ़ोटोशॉप के अंदर आपको बताते हैं कि आप एक कार्ड को एक smart card की तरह किस तरीके से सेट करेंगे और कितना टाइम आपको लगता है। तो चलिए हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। लेकिन यदि वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नहीं अभी तक आपने हमें SUBSCRIBE नहीं किया है तो देर किस बात की, इसी तरह के वीडियो आगे भी पाते रहने के लिए आप हमारे इस youtube channel को SUBSCRIBE जरूर करिए। SUBSCRIBE करने के लिए वीडियो के नीचे आपको लाल रंग का SUBSCRIBE बटन दिख रहा है, उसके पास में आपको घंटी का आइकन दिखेगा। घंटी के आइकन पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आगे आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहेगी। चलिए हम चलते हैं सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पर।
अब आप यहाँ पर देखें तो हमने फ़ोटोशॉप को ओपन कर लिया है। फ़ोटोशॉप को ओपन करने के बाद आपको एक फाइल को यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करके लाएं या कंट्रोल ओ से लाएं या फाइल ओपन करके लाएं, किसी भी तरीके से आपको यहाँ पर एक vaccine certificate को लेकर के आना है और इसे आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि हमारा vaccine certificate यहाँ पर आ चुका है। तो ये काम तो आपको हर बार में करना होगा कि आपको बार बार जितने भी आपको smart card बनाने हैं vaccine certificate के, तो सबको आपको यहाँ पर लेकर के आना ही पड़ेगा। लेकिन उसके बाद का जो काम है वो मैं यहाँ पर आपको बताने जा रहा हूँ और उसी को आपको action तैयार करना है। तो action तैयार करने के लिए आपको इसमें कोई भी एडिटिंग या कुछ भी करने से पहले आपको action बनाना पड़ेगा। इसके लिए आप विंडो में आएंगे, यहाँ पर विंडो में आने के बाद आप देखेंगे कि आपको एक एक्शन नाम का यहाँ पर टैब मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक एक्शन विंडो यहाँ पर मिल जाएगी। इस एक्शन टूल में हालांकि हमारे पास पहले से कई एक्शन यहाँ पर मैंने बनाए हुए हैं, तैयार किए हैं, जैसे कि ए फोर साइज़ पर या चार बाई छः पर ये अलग-अलग तरीके के फ़ोटो, दो फ़ोटो, तीन फ़ोटो, छः फ़ोटो और चार बाई छः का जो फ़ोटो साइज़ है वहाँ पर मैंने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः या यहाँ तक कि नौ तक मैंने बताए हैं। जो ये चार बाई छः का फ़ोटो सेट मैंने बनाया है एक्शन का, इसमें मैंने बहुत से फ़ोटो बनाने का तरीका बताया है, तो वो वीडियो भी आपको हमारे चैनल पर ही मिल जाएंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर एक्शन तैयार करना है। तो एक्शन तैयार करने से पहले हमें यहाँ पर एक्शन बनाने से पहले हमें यहाँ पर एक सेट तैयार करना होगा, क्योंकि यदि हम डायरेक्ट एक्शन यहाँ पर क्रिएट करते हैं तो यहाँ पर जो सेट होगा वो हमारा यहाँ पर vaccine certificate का सेट नहीं होगा, वो जो पुराने आपके सेट बने हुए पड़े हैं वही होगा। तो इसको हम कैंसिल करते हैं और इस टाइम में आप ऊपर की तरफ देखेंगे ये छोटा सा आपको एक पॉइंट दिख रहा है, इस एरो टाइप का जो पॉइंट दिख रहा है इस पॉइंट पर आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। इस पॉइंट पर जब आप क्लिक करते हैं तो ये एक आपके सामने पूरी लिस्ट खुल जाएगी। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू सेट का, तो न्यू सेट पर आपको क्लिक करना है। न्यू सेट जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नया नाम पूछेगा, तो इस नाम को आपको जो भी आप डालना चाहें, तो मैं यहाँ पर vaccine certificate डाल देता हूँ, जिससे कि हमें पता रहेगा कि जितने भी एक्शन vaccine certificate से रिलेटेड है वो इसी में रहेंगे। उसके बाद आपको ओके कर देना है। अब यहाँ पर आपका ये नया सेट बन करके तैयार हो गया, बल्कि इसे हम फोल्डर कह सकते हैं। अब जितने भी vaccine certificate आप बनाएंगे, वो एक्शन फाइलें आप बनाएंगे, वो फाइलें इस फोल्डर के अंदर ही रहेंगी। उसके बाद में आपको न्यू एक्शन पर क्लिक करके smart card नाम दे देना है, या जो भी नाम आप देना चाहें वो दे दीजिए, और सेट में आप जो भी आपने सेट क्रिएट किया है वो चुन लीजिएगा। इस सेट को चुनने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ भी आप चुन सकते हैं, चार बाई छः या ए फोर फोटो, इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन इनमें थोड़ा फिल्टर रहता है तो ज़्यादा सटीक रहता है। उसके बाद आपको इसे रन कराने के लिए कौन सी की आपको रखनी है ये आपको यहाँ पर पूछ रहा है। तो यहाँ पर मैंने कंट्रोल फाइव लिया है और शिफ्ट और कंट्रोल लिया है, तो ये दोनों शिफ्ट कंट्रोल और एफ फाइव जैसे ही आप दबाएंगे तो ये हमारा एक्शन रन कर जाएगा। उसके बाद इसको थोड़ा हम सेट कर लेते हैं, पहले जूम कर लेते हैं इस तरीके से, जिससे कि हमें यहाँ पर थोड़ा एडिटिंग करते समय आसानी रहे और आपको दिखे भी अच्छी तरीके से। तो चलिए ये काम हमारा सब सेट हो गया। उसके बाद हम लेते हैं सेलेक्ट टूल को, क्रॉप को नहीं लेंगे बल्कि सेलेक्ट टूल को लेंगे और रेक्टेंगुलर मार्क्यू टूल। अब यहाँ पर सबसे पहले हमें जो ऊपर का ये जो आप चिन्ह वगैरह सब देख रहे हैं, ministry of health and family welfare welfare government of India, इस पोर्शन को आपको पहले तो सेलेक्ट करना है, फिर मूव पर क्लिक करके आपको इसे ऊपर की तरफ ले जाना है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा ले जा सकते हैं उतना ले जाएं, लेकिन ये कोशिश करिएगा कि इस पेज के बाहर ना निकले। उसके बाद ये जो पहला लिखा हुआ है provisional certificate for covid nineteen vaccination first dose, इस लाइन को भी आपको पहले देखिए, आपको सिंपल सा एक काम करना है, एक ही काम को बार बार दोहराना है। आपको पहले इसे सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट टूल को लेकर के, और उसके बाद में मूव टूल को लेकर के इसे ऊपर की तरफ मूव कर देना है। इसी तरह से बेनिफिशरी डिटेल जो लिखा हुआ, इसी तरीके से आपको ये सभी लाइनें एक एक करके आपको ऊपर की तरफ ले जाना है। तो चलिए इनको हम फटाफट ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेते हैं।
तो जैसे कि आप देखें कि हमने अब इसे एक एक लाइन को ऊपर उठा करके सेलेक्ट कर लिया, जिससे कम जगह में आ गया। जैसे कि पहला पोर्शन हमारा हो जाएगा फर्स्ट पेज और ये हो जाएगा बैक साइड। तो ये दोनों साइडें हमने यहाँ पर सेट कर ली हैं। अब इन दोनों साइडों को सेट करने के बाद आ, क्या करना है कि अब चलिए हम आपको बताते हैं कि इनको आपको नए पेज पर किस तरीके से सेट करना है। इसके लिए आप एक नया यहाँ पर एक नई विंडो बनाएंगे और आप ए फोर साइज़ की बनाइएगा। तो ए फोर साइज़ की हमने एक नई विंडो यहाँ पर बना ली है। इसको हम थोड़ा सा सेट कर देते हैं और सेट करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको यहाँ से रेक्टेंगुलर टूल को ले लेना है। उसके बाद ऊपर का जो ये पहला पोर्शन है, जो फर्स्ट आपको आएगा, इसे आपको बहुत सही तरीके से इसे क्रॉप करना है और जितना कम से कम हो सके उतना एरिया लीजिएगा चारों तरफ से। लेकिन कोशिश ये करिए कि एक भी अक्षर या एक भी पॉइंट किसी भी तरफ का छूटने ना पाए और उससे एक्स्ट्रा आपको यहाँ पर कवर भी नहीं करना है। तो कम से कम साइज में आपको इसे पूरा कवर कर लेना है। सेलेक्ट हो जाए जब, उसके बाद आपको यहाँ से इसे मूव टूल पे क्लिक कर लेना है। और पहली बात तो यहाँ सॉरी मूव टूल आपको नहीं, कंट्रोल सी आप दबाएंगे जिससे कि ये कॉपी हो जाए। जैसे कि आप देखिए यहाँ पर राइट साइड में आपको नीचे की तरफ देखते रहना है कि मैं कौन-कौन सी की यहाँ पर दबा रहा हूँ। तो हमने यहाँ से कॉपी किया और इस फर्स्ट वाले पे ला करके कंट्रोल we दबाएंगे, जिससे कि यहाँ पर आकर के पेस्ट हो जाए। अब ये चीज़ें तो आपको पता ही होंगी किस तरीके से हम कॉपी पेस्ट करते हैं। अब यहाँ पर ये फर्स्ट पेज में हमारा आ चुका है पूरा। ये जो साइज हम यहाँ से उठा करके लाए हैं ये एरिया, तो ये हमारा फ्रंट पेज हो जाएगा। ओके, अब इसको चलिए हम एक बार पूरा सेलेक्ट करते हैं और इसमें एक हम बॉर्डर दे देते हैं। तो सेलेक्ट करेंगे, थोड़ा सा नीचे की तरफ हम स्क्रॉल कर लें इस तरह से। अब यहाँ पर हम इसमें बॉर्डर देते हैं। तो बॉर्डर देने के लिए हमें क्या करना है, एडिट में जाएंगे, स्ट्रोक में जाएंगे और यहाँ पर जो पिक्सल लिखा हुआ है इसे हम सात पिक्सल और कलर जो है उसे ब्लैक कर देंगे। इतना हम सेट करेंगे। कुछ भी हो डिफ़ॉल्ट आपको इसे मैनुअली सेट कर लेना है। सात पिक्सल और कलर ब्लैक रखेंगे आउटसाइड और उसके बाद में आपको ओके क्लिक कर देना है। ओके क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि इसके चारों तरफ एक बॉर्डर तैयार हो चुका है। अब रही बात इसके साइज़ की, तो इसके साइज़ को चलिए हम सेट कर लेते हैं। पहले इसे हम ऊपर की तरफ ले जाते हैं, उसके बाद में हम दबाएंगे कंट्रोल और टी, कीबोर्ड से हम कंट्रोल टी दबाएंगे। कंट्रोल टी दबाने के बाद आप ऊपर देखेंगे जहाँ पर लिखा है डब्लू मतलब विड्थ, इसका जो चौड़ाई है वो कितना रहना चाहिए। तो आप इसका चौड़ाई जो है उसे three point three two inch रखिएगा और जिसका ऊंचाई है हाइट, इसे आप टू पॉइंट टू टू कर दीजिए या टू थ्री भी कर सकते हैं, लेकिन टू टू आप रखिए तो ज़्यादा बेटर है। उसके बाद आप इसे ओके कर देंगे। ओके करने से आपका ये जो साइज़ है ये एक smart card का साइज़ बन जाएगा।
अब एक साइड तो हमारा ये क्लियर हो गया। तो अब आप यहाँ पर देखें कि हमने जैसे कि फर्स्ट जो हमारा एरिया था फ्रंट पेज, उसे हमने ये सिलेक्ट कर दिया। अब जो बैक साइड है उसमें हम नीचे जो फ़ोटो वगैरह बना हुआ है इसको हम लगाएंगे। तो इसके लिए हम क्रॉप टूल नहीं, यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे पहले इसे सेलेक्ट टूल से। कम से कम जगह में आप इसे पूरा सेलेक्ट करने की कोशिश करिएगा। हाँ, तो हम इस तरीके से, हाँ, इस तरीके से, जी हाँ, तो हम इस तरीके से इसे सेलेक्ट कर, सॉरी सॉरी यार डबल क्लिक हो गया। अच्छी तरह से आप इसे एक बार सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद मूव कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा आ, नीचे, बस ओके। कंट्रोल सी और यहाँ पर लाएंगे control V. Okay, control V लाने के बाद अब इसे हम क्या करते हैं कि इसे हम फिर से सेलेक्ट करेंगे इसमें बॉर्डर देने के लिए। तो फिर से हम इस सेलेक्ट टूल को लेंगे रेक्टेंगुलर, और इसके बाद इसे हम चारों तरफ से बिल्कुल पूरा आ, पूरा कवर कर लेते हैं इस तरीके से। ये हमारा पूरा एरिया यहाँ पर कवर हो गया है। इस पूरे एरिया के कवर होने के बाद हम क्या करते हैं, जाते हैं एडिट में, स्ट्रोक में, और यहाँ से हम स्ट्रोक दे देंगे। साइज हम वही रखेंगे जो पहले रखा था, सात पिक्सल और ब्लैक कलर। अब ये हमारे यहाँ से इसमें बॉर्डर लग गया है। बॉर्डर लगने के बाद मूव टूल पे क्लिक करेंगे और देखिए ये पूरा मूव हो रहा है। अब क्या हमें करना है कि इसके साइज़ को हमें चेंज करना है, तो कंट्रोल टी हम दबा लेंगे और कंट्रोल टी दबाने के बाद ऊपर जो इसका चौड़ाई है मतलब विड्थ है, इसे हम कर देंगे थ्री पॉइंट थ्री टू जैसे कि हमने पहले रखा था। और इसका जो हाइट है इसे हम कर देंगे three sorry two point two two inch. और इतना हाइट वेट रखने के बाद हम इसे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आप देखेंगे कि हमारा ये जो एरिया है ये सही से बिल्कुल फिट हो चुका है। अब इसे हम थोड़ा जूम करते हैं जिससे कि सही से हम इसे सेट कर सकें एक बार, क्योंकि ये काम आपको बार-बार नहीं करना है, बस एक बार ही करना है। हाँ, तो मेरे ख्याल से ये तो बिल्कुल सही ही सेट हो चुका है। आ, इसको हम थोड़ा सा एक एक पॉइंट, सॉरी सॉरी लेयर वन और इस लेयर टू, इसको हम थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़ा देते हैं इस तरीके से। लेयर वन को हम लाते हैं थोड़ा सा नीचे एक पॉइंट और थोड़ा सा राइट दो पॉइंट, तीन चार पाँच, ओके। और यहाँ पर इसी तरह से हम दूसरी लेयर है इसे भी हम थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़ा लेते हैं, जिससे कि बाय the way यदि हम प्रिंट भी करें तो ऊपर से ये कट ना हो। अब आप देखेंगे कि ए फोर साइज पर हमारा ये action ये बन करके तैयार हो चुका है। अब देखिए इतना ही आपको काम करना होता है, इसके बाद आपको डायरेक्ट प्रिंट दे देना होता है। तो हमारा जो यहाँ पर action है ये action हमारा बन करके बिल्कुल कंप्लीट हो गया है।
अब इस action के बनने के बाद हम इसे स्टॉप कर देंगे, जिससे कि action हमारा बनना बंद हो जाए। अब ये हमारा action बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इस action के विंडो को कट कर देते हैं और इस टैब को भी कट कर देते हैं और एक बार चेक करते हैं कि क्या हमारा ये जो हमने इतनी मेहनत की है, इतना सब कुछ आपको बताया है, क्या ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो इसे भी हम यहाँ से कट कर देते हैं। ओके, तो सभी यहाँ से कट हो गए। अब चलिए हम फाइल से एक नया सर्टिफिकेट लाते हैं। कोई भी एक मैनुअली कोई भी एक सर्टिफिकेट यहाँ से उठा करके लाते हैं और इसे हम ओपन करते हैं। ओपन करेंगे, ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक सर्टिफिकेट आ चुका है। अब आपको ध्यान ये रखना है कि हमने कौन सी की बनाई थी। तो की हमने बनाई थी कंट्रोल शिफ्ट और एफ फाइव। तो हम कंट्रोल शिफ्ट एक साथ में दबाएंगे और एफ फाइव भी उसी के साथ में हम यहाँ पर दबा देंगे। लेकिन आपको नीचे राइट साइड में देखे रहना है कि हम कौन सी की दबा रहे हैं, जो हमने एरो बना करके बताया है। तो जैसे कि आप देखिए हमने कंट्रोल शिफ्ट और एफ फाइव जैसे ही दबाया तो देखिए ये देखिए, बस देखते जाइए आप, और ये काम होना शुरू हो चुका है। और ये देखिए ओके, smart card आपका बन करके तैयार हो चुका है।
दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है इस तरीके के action फाइल को बनाने में। हालांकि मैंने जैसे कि आपको पहले ही बताया, आप चाहें तो इसे सीखें या चाहें तो डायरेक्ट आप सिर्फ यूज ही करना चाहें तो आप दूसरा हमारा वीडियो देख लीजिए, वहाँ पर पूरा प्रोसेस मैंने बता दिया है किस तरीके से डाउनलोड करने से लेकर के सब कुछ मैंने बता दिया है। बाकी रही बात इस वीडियो की, तो यहाँ पर जो तरीका मैंने आप लोगों को बताया है थोड़ा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ साथ चैनल को SUBSCRIBE जरूर करिए, क्योंकि इस तरह के नॉलेजफुल video मैं हमेशा लाता रहता हूँ। क्योंकि हमारे इस youtube channel पर आपको jan sewa kendra, CSC, mobile, laptop, technology से संबंधित वीडियोज हमेशा मिलते रहते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नॉलेजफुल और हेल्पफुल हो सकते हैं। मिलेंगे आपको अगले video में एक नई जानकारी के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।